लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्ट्रा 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 प्रताप भी आगया है क्या बाबा जी मीटिंग हो गई कॉंगरेश विलीशन प्रताप जिस काम के लिए हम सिर्जु लेंड आये थे वो काम हो गया वेरी गुड मामा जी इस दोसो क्रोड के कॉंट्रेक के लिए मैं पिछले छे महने से पीछे पड़ा था इसका एग्रिमेंट कब साइन करना है परसो मिनिस्टर आफ कॉमर्स के साथ तुमारी मीटिंग है तभी एग्रिमेंट साइन करना है ये खबर सुनके मा बहुत खुश होगी हलो मैं प्रताब बोल रहा हूँ मैं रामसिंग बोल रहा हूँ सर रामसिंग मा को फोन देना मा जी तो यहां नहीं है क्यों कहा गई है सर कल डॉक्टर साब आये थे हस्पताल लेके गए हस्पताल क्यों कुछ बताया नहीं सर मामा जी मुझे आज हिंदुस्तान वापस जालोगा क्यों क्या हुआ मा को हस्पताल ले गए पता नियुकी तबियत लेकिन प्रताब 200 क्रोर रुपे का कॉंट्रेक्ट उसके लिए मिनिस्टर को मिलना बहुत जरूरी मामा जी 200 क्रोर तो क्या मा से बढ़कर कोई काम नहीं प्रताब माम तुम्हें क्या हमा मenne कुछ नहीं हुआ पघली मैं ठीक हूँ तो फेर यहां क्योग यहां बडे-बडे डॉप्टरों की कॉनफरेंस थी मैंनेख एंदे-बौटे माम को चक आप कर लिया जाए तो करदा यहन अब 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 खर जा रहे हैं? क्या कहा डॉक्टर रोनी? मिस्टर प्रतायब, हमने आपकी मा की पूरी जांच कर ली है और आफसोच के साथ कहना पड़ता है कि केस बहुत ही कॉंप्लिकेटेट है उनके दिल की हालत बहुत नाजूख है इसके इलावा उन्हें डियबेटेज, स्पॉंडरलाइटेज और ट्रॉनिक आर्थराइडेज भी है जिसके वज़े से वो बगाईर हुल्चेर की कभी नहीं चल सकेंगी क्या उनकी विबारियों के लिए कुछ नहीं कर सकते? फ्रैंक्ली वी कांट दू एनिधिंग, इस नोट एडवेज़वल फॉर हार तो अंडर्गो हर्ट सर्चेरी हार्ट का उप्रेशन तो नहीं कर सकते मगर हमारी दवाएं उनकी तकलीफें कुछ कम कर सकती है दरसल वो सिरफ अपने आत्म बल पर जी रही है उन्हें देखकर यह कोई नहीं कह सकता कि वो इतनी बीमार है शीज़ वेरी ब्रेव लेड़ी जी डॉक्टर साब हमें करना क्या होगा? कुछ नहीं हमारी राए यह है कि आप उन्हें इतना भी खुछ रख सके रखें जो भी खाना चाहें खाएं जो भी करना चाहें करें क्योंकि उनके पास वक्त बहुत कम है एक मामूली सा सद्मा भी उनके दिल की धरकन बंद कर सकता है जादा रुक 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 तुझा क्या हो मा मा मैं बहुत बिमार हो क्या बचने की कुई उमीद नहीं और इसके लिए जिम्मेदार तु है मैंने क्या किया मा मैंने क्या मा शादी क्यों नहीं करता है ओफ ओ फू फिर शादी चलो मैं तुमें खुबा के लाता हूं मा ओ मा क्या हो मा तू तो कुछ बात ही नहीं कर रही है मैंने तो कहा मैं तुछ से बात नहीं करूगी जब तक तुछ शादी के लिए राजी नहीं हो जाता मैं तुछ से बात नहीं करोगी अब क्या करू मा कोई लड़की पसंदी नहीं आती हम यहां के बैट क्या कहा क्या कहा मा कोई लड़की पसंदी नहीं आता। और नहीं मा मा दर असल बात यह है कि जब पत्मी शादी करके घर पे आती है न तो अपने पत्ती कि मा का दुख का कारण बजलाती है और मैं कौई ऐसा काम नहीं कर सकता जिसे तुम्हें कोई कष्ठ हो वाह कितना समझदर बेटा है मेरा अपनी मा को जरा भी कश्ट नहीं देना जाता लेकिन सारे सुखों से दूर रख रहा है वो कैसे? देख, हर मा का एक अर्मान होता है उसका बेटा शादी करे एक सुंदर सी बहु ले आए घर में रौनक हो बहुत सारे बच्चे हों उनके किलकारियों से सारा घर घूज उठे लाने जीदी ठीक ही कह रही है अभी शादी नहीं करेगा तो फिर कब करेगा? सिली बॉय ठीक है मा तो पिर जो भी लड़की अच्छी लगे जो तुम्हें कश्ट न दे तुम्हारी सेवा करें ऐसी लड़की ले आओ मैं शादी कर लूगा मोहन कुछ सुन्दर घरेलो लड़कियों की तस्विरे मंगाओ मुझे प्रताप की शादी बहुत जल्दी करानी है मोहन ने भी जून-जून के सब नमूने किठे की है मतलब इतनी सारी लड़कियों के साथ शादी करनी पड़ेगी मुझे उफ, सब बिकार है और तु भी बिकार है अब मैंने क्या किया है मा ओप जैसा हो गया है अभी तक अपने लिए एक लड़की नहीं दून सका तू मा, बहुत का शॉक तुमे ही है अब तु भी भूट ढूटो, मैं तो चला परता है मा, मैं जा रहो हूँ मा, मैं तुमें चाहम को मिलता हूँ सब बिखा रहे, सब बिखा रहे अभी अभी यह लड़के तो बहुत खुबसुरत है वाँ तेलिविशन की एक नहीं गाई का फूजा मेरा क्या खुसूर मेरी आख में सुरूर मेरी बात में उरूर ये तो है मुझे पता पुछुेवान है जरूर माई गाई गाई तो चुह लाई खुशूर माई गाई जूत सब कहते हैं लड़की जवार हो गई हो ये तो हो ये तो सुन सुन के मैं परिशार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई है जवानी है जवानी है जवानी है जवानी है जवानी है जवानी है हो ना जाओ पद ना हो ना जाए कोई फून सारी दुनिया बड़ी पेमार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई सब कहते हैं लड़की जवार हो गई हुए तो, हुए तो, हुए तो, सुन सुन के मैं परिशार हो गई, सब कहें नड़ के जवार हो गई है जवानी, है जवानी, है जवानी, है जवानी, है जवानी, है जवानी बेगे सुच दिन राथ जब आएगे बाराथ जल्दे से लो फेरे साथ जाओ सजना के साथ किस बब से कहूं अपनी दिल की में बात मेरे दावा मुश्किल में एजाद हो गई सब कहते हैं लड़की जवाल हो गई हो ये तो, हो ये तो, हो ये तो सुन सुन के मैं परिशार हो गई सब कहते हैं लड़की जवाल हो गई अरे पेश क्या कर रहे तू अमने देख टेक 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 आहां अब टीवी देखना बंदकर साम्में देखने देखने आरे अरे मर गए ठोक दिया रहा तुने मेरी बारी ठोक दी अरे यह तो यह तो वह टीवी वाली लड़की है अंद्रेट परसेंट वह लड़की है देखकर नहीं चला सकते आपने हमारी गाड़ी ठोक दी मैंने आप से कुछ पूछा और आप है कि आँखे फार फार के देखे जा रहे हैं और अपनी गलती मानने की बज़ा है शेर जहर रहे हैं जी मैडम इतनी हसीन गलती को हम सलाम करते हैं तो चलिए इसे बात पर अपना दिलो दिमाब आपके नाम करते हैं शायरी से इनको इंप्रेस करना बेकार है आपको गारी का नुकसान भढ़ना ही पड़ेगा देखिए आपका यह नुकसान तो मैं भरी दूँगा लेकिन मेरा जो नुकसान हुआ है उससे कौन भरेगा आपकी गाड़ी को क्या हुआ अच्छी खासी तो है, मार तो इस गाड़ी को लगी है अरे यही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है मैडम, जो चोप उपर से दिखाई नहीं देती, वो बहुत गहरी होती है हाँ फिर आप बताईए कितना नुक्सान हो आ है, मैं चेक काड़ लेता हूँ हाँ, आपका चेक वापस तो नहीं आ जाएगा देखिए, यहाँ तो यह आलम है कि एक बार दिल दे देते हैं तो वो भी वापस नहीं आता फिर चेक वापस कैसे आ सकता है, खेर, आप बोली, आपका नाम क्या है बहन जी बहन जी? कौन बहन जी? कौन बहन जी मतलब आप बहन जी और कौन बहन जी? क्योंकि इनको तो मैं बहन जी बोल नहीं सकता ना क्योंकि इनके साथ तो मेरा जन जन्मांतर का दूसरा वाला रिष्टा है, क्यों है ना? एक मिनिट, आप मुझे इससे पहले कब मिले थे? क्यों यही कुछ दस मिट पर देखा था? दरसल मैंने आपको टीवी पर देखा था, और बस देखता ही रह गया, और देखते देखते पता नहीं कितनी सदियां बीद गई और… यह तो लव एक फर्स साइड वाला मामला मालूम होता है, लव? मैं तो आपकी शकल भी नहीं देखना चाहती, अरे मेरे और आपके विचार कितने मिलते जुलते हैं, मैं तो खुद अपनी शकल देखना नहीं चाहता, आहा, देखने लायक शकल तो आपकी है, भाई वाह, अब है, जैसा रूप, वैसा नाम, तुम हमारी पूजा और हम तुम्हारे पुजारी, हाँ अरे तद्दू, तुम यह, यह, क्यों बैटे, सीठी बजा रहे हो, मेरे सब पनो की राणी कब आएगे तू, कोई लड़की पसंद बसंद आगी क्या, अरे, यूर एपसलिटी राइट दद्दू, लेकिन आपको कैसे बता चला, अरे, मैं भी जब कॉलेज बे था, खुबसूरत लड़कें देके स्थीटी बजाता था, आप भी, क्यों, मेरे पास दिल नहीं है, क्या, अब ये बता, वो लड़की खुबसूरत है या नहीं, अरे, खुबसूरत, बला की खुबसूरत है ददू, अरे, तुम मुझे जरू अरे, अरे, ददू, ये बता, वो भी तेर जैसे सीटी बजा रहिया नहीं, वो, पता नहीं ददू, वो, अरे, पता नहीं, तो पता लगवाईये, और सीटी नहीं बजा रहिये, तुसे सीटी बजवाईये, और जब तुम दोनों के सीटी अब बजना लगे, तुसे मेरे प वेल्टास्टिक! आर्व टाम की वेश करा जास, यूग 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 यूग, यूग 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 यूग, शोब काम में धेर नहीं! और रासटाम की वेल्म एड पूजा! कि और अपल पूजा सी निल में तुम्हें यहां आने की इजास्त डिल ने ED καज़ादी दिल किसी और से इजाज़त लेने की की चिने पाइब देखो, तुम अपना वक्त बरबाद कर रहे हैं। On the contrary, मैं तो यह समझता हूँ मैडम, कि मैंने अपने वक्त का इससे ज्यादा अच्छा इस्तमाल आज से पहले कभी किया ही नहीं है। आखिर तुम चाहते क्या हो। मैं अपनी जिन्दगी बनाना चाहता हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे आपके सिर्फ तीन मिनट चाहिए, बस। क्या मतलब? मतलब ये, कि इन तीन मिनटों में मैं आपसे चन सवाल पूछूँगा, और उन सवालों के जवाब लेते ही, सीधा बैक टू दब पविलियन, इंडियन क्रिकेट टीम की तरह। पूछू क्या मैं अंधा हूँ? जी? नहीं, लगता तो नहीं है क्या आप किसी और को चाहती है? नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है जब ऐसा कुछ भी नहीं है, और मुझमें कोई खास खराबी भी नहीं है, तो मेरी अर्जी पर ठंडे दिमाग से विचार करने में आपको क्या पती है? यह रहा मेरा दिल, मेरा मतलब है मेरा बिल, मेरा मतलब है अर्जी यह तो कोरे कागस है यही तो कहने आया था कि जब तक इस कोरे कागस पर तुम अपनी हाँ की महर नहीं लगा देती तब तक यह दीवाना तुम्हारे घर के सामने कल सुबह च्छे बजे से तुम्हारी हां का इंतजार करेगा और अगर कहीं तुम 6 बजे ना आपाई तो 7 बजे और साथ नहीं तो 8, 9, 10, 11, 12 कल परसूं तरसूं हर पल हर समय तुम मुझे अपने सामने पाऊँ और मैं उस वक्त तक तुम्हारा इंतजार करूँगा जब तक तुम हां नहीं कह देती चाहें इंतजार करते करते मेरे प्राण ही क्यों न चले जाएं तो मैं चलू कल सुबह ठीक छे बजे जब बरसु कारते कर दो झाल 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 सावन के बस की बात नहीं बादल के बस का काम नहीं इस रोग की कोई दवा नहीं इस दर्द का कोई नाम नहीं मैंने जाम से कहा मुझको जलने से बचा तो जाम नहीं कहा ले ये आग पी जाओ मैंने सावन से कहा दिल की आग बुझा सावन नहीं कहा चुतु के से जल जाओ काम मैंने से बिल की मुझे को पीने का शौत नहीं ये दिल की लगी बुचानी है आखों में कितने आँसु है सागर में कितना पानी है मैंने सागर से कहा मेरी प्यास बुचा सागर ने कहा डूब के मर जा मैंने सावन से कहा दिल की आग बुचा सावन ने कहा चुप के से चल जा जिस रोज ये मेरा दिल तूटा उस रोज बड़ी बरसात हुई बरसों मैं उस हर जाई से एक दिन जो मेरी मुलाकात हुई मैंने उस से भी कहा मेरी क्या है खता तो उस ने कहा तूने प्यार किया मैंने सावन से कहा दिल की आग बुचा सावन ने कहा चुप के से जल जा मैंने बादल से कहा दिल की आग बुचा बादल ने कहा आगल है तुप कि यह क्या हालत बना रखी तुम्हें है कि हालत मैंने नहीं कि हुजा ने बनाई है मेरी चोड़के चली गई मुझे इतना भी नहीं सोचा कि मैं उससे कितना प्यार करता हूं प्यार करने वाले आउसु बहाते नहीं आउसु पीते हैं रोते नहीं मुस्कुराते हैं उनकी यादों का नशा इतना गहरा होता है कि शराब की जरूरत नहीं पड़ती सच तो यह है की तुमने पूजा से प्यार नहीं किया सिर्फ उसे पाने की कोशिश की है और जब तुम उसे नहीं पा सकी तो तुम्हारा दिल टूट गया क्योंकि तुम उसे नहीं अपने आप अबसे प्यार करते थे और तुम्हें दुख हो रहा है कि उसकी शादे तुम से नहीं किसी और से हो गए वह बहुत खुश है और उसकी खुशे तुम से देखी नहीं जा रही नहीं यह जूट है यह जूट है तो सच क्या है सचिह पूजा कि मैंने तुम्हें और सिर्ध तुम्हें प्यार किया है और अज भी तुमसे प्यार करता हूं और हमेशा करता रहूंगा अगर यह सच है तो उसकी खुशी में खुश रहो कि उसे मुस्कुराता देखकर मुस्कुराओ उसकी याद में मरने की बज़ाएं जिन्दा रहना सीखो और अगर तुम पुजा से सच्चा प्यार करते हो तो तोड़ दो ये बोतल छोड़ दो ये शराब और अगर तुम ये नहीं कर सकते हैं तो फिर अपने मूझ से कभी पुजा का नाम नहीं लेड़ा मत कहना कि तुम उसे प्यार करते हो प्रताप स्विजर लेंड से वही 200 क्रोड रुपे वाली पार्टी का फोन आया था वो लोग यही चाहते हैं कि हमी वह बीदर सभाले तो आप ही चलिए इमामा जी मैं तो जाओंगा ही बिटा लेकि तुम्हारा जाना भी बहुत जरूरी है तो एक काम कीजिए अगले महने कर प्रोग्रम बना दीजिए अगले महने नहीं तुम कल जाओगे कल तुम स्विजर लेंड जाओगे लेकिन मा शरम नहीं आती शादी को 11 महने हो गया है अभी तक तुम लोग हरी मुन नहीं गये सर्फ मेरा पल्लू पकड़कर घुमत रहो लेकिन मा आपको छोड़कर फिर मा एक क्या मुसिबत है देखो तिकिर्स आगे है तुम लोग दोनों कल जा रहे हो बस लुग देखो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो रहते हैं हम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम हो आँखों में तुम हो क्लें सिर्षित कि नНе आख था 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 को और चाहिंग क्योंकि आखा दिндम हो और आखा में तुम में तुम हो आखा में तुम कर दो कर दो पहले ये नींद गई फिर ये करार ना जाने क्या जाएगा अब की बार मुख पे सजा लिया मैंने ही प्यार बस हो गए मेरे सोला सिंगार कजरा ना गजरा ना कुम कुम कि आखों में तुम हो आखों में तुम सीने में दिल धक धक धुम धुम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम खामोश है हम दोनों मगर करने लगी बाते नजर तुम ने कुछ ऐसे देखा इधर फिर क्या हुआ नहीं मुझ को खबर बस होश मेरे हो गए तुम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम सीने में दिल धक धक धुम धुम क्योंके आँखों में तुम हो आँखों में तुम रहते हैं हम, खोई खोई गुम सुन, क्योंकि आखो में तुम हो, आखो में तुम आखो में तुम हो, आखो में तुम हो, आखो में तुम आखो में तुम हो, आखो में तुम आखो में तुम हो, आखो में तुम वाँ प्रेम सहाब, आप ने तो कमाल ही कर दिया Thank you कितनी सफाई से कातिल को उसी की बातों में फंसा दिया और आसा फंसागी खुद ही मानियागी वो कातिल है दादा जी आप? What a lovely surprise, दादा जी यहले वेटा इसकी क्या जरूती? आज तुने एक ऐसा केस जीता है इसे से यागे बड़े बड़े वकिलों ने लेने की हिमत ने की I'm part of you, my boy Thank you, दादा जी चल वेटाब चल, घर चले चले पूजा पूजा इन फूलों के असली हकतार तुम हो मेरी सारी सबलता, मेरा नाम सिर्फ तुम्हारी वज़े से है तुम जहां भी हो, खुश रहो, सुखी रहो और दुनिया की तमाम खुशिया इन फूलों की तरह हमेशा तुम्हारी कद्बों में रहे प्रताप, तुम्हें पहले ही जाने के लिए गाड़ी के लिए कहा था? यह रही चाबी और वो गाड़ी तुम लोग जाओ आप कब आएंगे? बस यहां का काम खुतुम करते ही, तुम्हें वहां मिलता हूँ एपी जर्नी चले फूजय यहाद आज कौन सी तारिक है? 6 अक्टोबर और कल 7 अक्टोबर हमारी शादी की पहली साल गया है तो याद है तुम्हें यह तारिक मैं कैसे भूल सकता? कल क्या करेंगे हम लोग? कल हम लोग अपनी शादी की सालगिरा बहुत धुन-धाम से मनाएंगे नाचेंगे, गाएंगे एक दूसरे के प्यार में समाज आएंगे ओमाइगा धुक्त वजाएगे वजाएगे यह क्या हो रहा है? वजाएगे अपनी के पैक सकाथ दे कर रहे है ओमाइगाद अब क्या करेंगे यह क्या हो रहा है? च्रीक ड्रीक अीज, प्रीक अ बिल्क, आपरेक्स प्रीक, बिल्क कूछ Kane warn you कूच़ मेरा कूछा करी अप्हां का कूछ आपता जो आप कूछ लिस्यादर कर सब लुद्ध कर दोंदोर कुछें लाफ पलता भी में पूछाओ कर सší दो भी में लिए चावेगां प्रुजाँ प्रुजाँ झीस प्रोप प्रोप टीस प्रोð झीस प्रोप ठीस प्रोप गल् birthday प्राथा, प्राथा, तुम्हें कुछ नहीं होगा, प्राथा कोई है, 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 है पुजा, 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 प्राथा, पुजा, लगता मैंने बचुगा तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं, मैं हूँ ना पुजा, मेरी बात सुनो, पुजा, ये खबर मा आ तक नहीं पहुशनी चाहिए, वो ये खबर बंदाश नहीं कर पाई, वो मर जाए, पुजा, तुम्हारा काम है, पुजा, तुम्हें कुछ नहीं होगा, पुजा, तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम्हें कुछ नहीं होग बुचचा, हम्पोड़ एक पक्राइब। एक पक्राइब। एक्राइब। रिक्राइब। पहुत धुमधाम से मनाएंगे अपनी शादी की पहली साल गिरा नाचेंगे गाएंगे और एक दूसरे के प्यार में समा जाएंगे कि देरेश रखो बेटी रोना था वो ही अब रोना इसे क्या फाएंगे मेरी सिंदगी में तो अब रोना ही रोना है मामाची समझता बेटी तो अब अब तो मेरी दिदे का भी सामना करना है समझ में नहीं आता क्यों तक ये खबर कैसे बचाओ इंदे Sichar नहीं को कुछ भी नहीं बताना है लेकिन यह कैसे हो सकता है जो भी हो मा को कुछ भी पता नहीं लगना चाहिए यह हुआ कि अंतिम इच्छा थे पैर यह इतने बड़ी बात हमक्रश चुपा करके मादी कि अंतिम सास तक ठीक है बेटी तुम जसा चाहो वैसे होगा तुम्हारे और मेरे सिवाए किसी को यह पता नहीं चलेगा तो परताब अब इस दुनिया में नहीं मैं सब इंतिजाम कर दूँगा कि परताब का नाम पुलिस के रिकॉर्ड में और अधसा तुकेट बढ़ नहीं पुलिस के रिकॉर्ड में पुलिस के रिकॉर्ड में अरे प्रणाब मा बापस आगे तुम लोग तो दो महने के लिए गया थे दस तिन में बापस आगे प्रताब का है कर जा सकता था कहा ठाहरा है लंडन में फोन लगो मैं बात करूंगी वो तो अब लंडन से निकल चुके होंगे कह रहे थे कई जगा जाना है शायद काफी वक्त लग चाहें पूजा ए पूजा क्या बात है तुम खोई-खोई से कुछ मुझा ऐसे लग रही हो नहीं क्यों प्रताब ने परिशान तुने किया नहीं मा ऐसा कुछ नहीं ठीक है तुम जाओ आराम करो जी जी जाओ मेरी आखों में आसु है मगर मेरो नहीं सकती बुझे की आखे कैसे मुझे की आखे कैसे के बारिश हो नहीं सकती मैं चुपके चुपके जला करती हूँ छुपा कर आसु हसा करती हूँ मैं चुपके चुपके जला करती हूँ छुपा कर आसु हसा करती हूँ मुझे मालूम है अब मैं मुझे मालूम है अब मैं कभी खुश हो नहीं सकती मेरी आखों में आसु है मगर मैं रो नहीं सकती न राते अपनी न दन अपने है हजारों टूटे उए सपने है न राते अपनी न दन अपने है हजारों टूटे उए सपने है मेरी पलकों में नींदे है मगर मैं सो नहीं सकती मेरी आखों में आसु है मगर मैं रो नहीं सकती मुझे की आख ये कैसे के वारिश हो नहीं सकती मुझे की मुझे की आखने doctor मुझे की आखने आखने लो के समय के सकती आखने रे शन ऑेम मुझे आख़ने हाई पूजा कैसी हो तुम अच्छी हो और तुम पहले तो ठीक नहीं था लेकिन तुम्हारी डांट सुनने के बाद अब बिल्कुल सुधर गया हूँ पूजा तुमने मुझे बचा लिया वरना शराब की आदत में मुझे बरबाद ही बलुप अन्याया में पूजा थी इसका क्यों पूज ही था अजजी प्तुन सुमरे बद है किस बात की बद़ाए भाई पिछले सोमवार को साथ अक्टूबर था तुम्हारी शादी की पहली साल गिरा चलो देर से ही सही तुम्हें आज बधाई दिये देता हूँ Wish you a very happy first wedding anniversary and many more to come Thank you अब चलो जल्दी जाना है Bye Pooja Pooja मैं देख रही हूँ जब से तुम वापस आई हो खोई-खोई से रहती हो भूग भी कम हो गई तुम्हारी क्या बात है नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं है अच्छा उसका कोई फोन नहीं आया कल रात को ही उनका फोन आया था आप आराम कर रही थी इसलिए आपको जगाया नहीं मैंने कितनी बार कहा है कि जब भी उसका फोन आये मुझे जगा दिया करो खैर कोई बात नहीं क्या कह रहा था वो आपका हाल पूछ रहे थे वो ठीक तो है ना क्यों के दिनों से अज़ीब अज़ीब सपने आ रहे हैं कब तक लोटेगा कह रहे थे कि समय लगेगा सारा काम पूरा करके आना चाहते हैं फिर से दुभारा न जाना पड़े मुझे नहीं लगता कि वो सच कह रहा है क्यों क्योंकि अगले हफ्ते दुर्गापुजा है और दुर्गापुजा के समय वो हमेशा यहां रहता है क्योंकि अगले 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 है मुझे मालूम था तू आएगा जा, मा को प्रणाम कर तू यहां नहीं था? कैसे मुझे ही हुई थी? ना हस्ते थी, ना ठीक तरह से खाना काते थी अब देखो, कैसे खिल रही है? अब मैं आगे हुआ देखना, सब कुछ ठीक है जाएगा तुम कौन हो? मैं कौन? मैं तुम्हारा पती प्रताब मेरे पती? नहीं, तुम मेरे पती नहीं हो अरे, यह तुम्हें क्या हो गया? मैं तुम्हारा पती हो उस आक्सिडेट में मैं बच कया था नहीं, यह नहीं हो सकता मैंने अपनी आखों के सामने तुम्हारी गाड़ी को जलते और टुक्रे टुक्रे होते देखा है तुमने ठीक देखा है लेकिन जिसे वो बचाना चाहता है उसे कोई नहीं मार सकता लेकिन लेकिन तुम बचे कैसे हमारी गाड़ी के एक्सिडेंट के बाद जब तुम मदद मागने के लिए बाहर निकली थी तब मैं किसी तरह गाड़ी से बाहर निकल के आया उसी वक्त एक धमाका हुआ और मैं बेहोश हो गया और जब मुझे होश आया तो मैंने अपने आपके एक हॉस्पिन लिपाया पता लगा कुछ लोग मुझे उठा कर ले गए थे और मैं कई दिलों तक बेहोश पड़ा रहा पूजा तुम्हारी प्यार की शक्ती ही मुझे मौद के मुझे निकाल लाई मैं ही तुम्हारा प्रताप हूँ तुम्हारी बहुत कृपा है मा तुम्हे मेरा सुहाग बचा लिया मेरा पती वापसा गया तुम्हारी प्रताप नहीं हूँ अरे पूजा ये तुम्हें क्या हो गया मैं तुम्हारा प्रताप हूँ नहीं प्रताप की पीट पर कोई मस्ता कोई दाग नहीं था कौन हो तुम बोलो कौन हो तुम अरे क्या फरक पड़ता है कि मैं प्रताप हूँ या रंजीत तुम किसी को तो ये बता सकती नहीं कि प्रताप मर गया है और मैं रंजीत हूँ क्योंकि ये सुनते ही वो बुड़िया मर जाएगी तुम चाहते क्या हो अपनी शकल का फायदा उठाना चाहता हूँ प्रताप से अपनी शकल मिलती है अरे आखिर क्यों न मिले मैं प्रताप के बाप की नाजायस आउलाद हूँ नाजायस आउलाद इस करोडों की जैदाद में पचास लाग तो मुझे भी मिलना चाहिए ठीक है, मिल जाएंगे मगर इतना याद रखना मैं जो कुछ भी कर रही हूँ, मा के लिए कर रही हूँ अगर उन्हें कोई भी ठेस पहुची, तो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ूँगी मा को यही पता लगना चाहिए कि हम दोनों बहुत सुखी पति-पत्नी है और दूसरी बात ये, कि मैं यहां सोऊँगी और तुम वहां उस कमरे में जहां बोलोगी सो जाओगा, जो कहोगी करूगा अपने को तो अपने पचास लाग से मतलब पति की आक्टिंग करते-करते तुम्हें पत्मी बनाने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा संदरी यो रंजी कहो कैसी कटी पहली राद तब मामरा फिट हो गया न? बस जरा सी कड़बड हो गई पूजा ने मुझे पहचान लिया क्या? अरे बेवोकूफ? उलू गदे? मैं तुम्हें वो सारी वीडियो फिल्म जीसे लिए दिखाई थी कि तु पर्टाब की हर बात, हर आदा तु अच्छीता से सीख ले और तु एकी पहली रादी चीत होगे? अरे बस अब तुम्ही सोचो जरा इतनी सेक्सी लड़की अगर अपनी बाहे फैलाए मेरे सीने से चिपके तो मैं कीर्टन करता किन तु पकड़ा तो गया ना सब सतनास कर दिया तुझा अगर तुझे परताब मान लेती ना सारी दौरत बुठी में होती बिकार ही परेशान हो रहे हो पहले सब कुछ फिट कर दिया है वो सब के सामने मुझे पताब बना कर ही रखेगी और उसके लिए मुझे पूरे पचास लाग रुपे देगी तो मैं एक दम मुल्लू के पठे हो अब क्या हो गया तुम पचास लाग रुपे से खुश हो रहा है मैं तो बीस क्रोड रुपे का नुक्सान हो रहा है बीस क्रोड का मैंने तुम से उसकी गाड़ी के ब्रेक इसलिए निक्रवाई थे है ताकि वो वहाँ दोनों मर जाए और तुम यहां परताब बनकर आ जाओगे नारी मा मरी और यह सारी दौरत हमारी लेकिन आए जोरा से शुख हो गया लेकिन आप दोबारा कोई गल्ती मत करना है पूजा जाजाँ जुपजाँ जाज नमस्ते मामा जी नमस्ते बेटी पूजाए बेटी तो यहां कैसे मामा जी एक मुसिबत आ गई है क्या है बेटी कल सिंदूर उचसरव में अचानक एक आदमी आ गया जिसकी शकल प्रताब से बिलकुल मिलती है यहां तक कि रानी मा भी उसे अपना बेटा मानती है क्या कह रही हो तुम कुछ पता तला वो कौन है वो कह रहा था उसका नाम रंजीत है रंजीत मामा जी अब मैं क्या करूँ संभल कर रहे ना बेटी जब दीदी ने उसे प्रताम मानी लिया है तो तुमें भी उसकी बीवी बने रहने की एक्टिंग करने पड़ेगी लेकिन मामा जी एक अंजान आदमी के साथ डर लगता है बेटी मिल कुछ फिकर मत करो मैं जो सब संभालूगा ठीक है मामा जी अब मैं चलती हूँ खुशन हो बेटी अब मैं टार बुशन हो जी बेटी बेटी अंजान बेटी सीजब तो थांजा बेटी खुशन बेटी कुर्सियां इस तरफ और उस तरफ लगाज़ा है अच्छा राणी मा डाइनिंग के लिए यहां इस तरफ एक और उस तरफ एक और यह से क्या हो रहा है मा आज प्रताप का जैनम दिन है ना बड़ी दूंडाम से मनाएंगे अब पुजा एक गाना गाएगे यहां मा यह क्या छोटा बच्चा है जो हैपी बद्धे गाना गाएंगे अरे मैंने कब कहा कि तुम हैपी बद्धे गाना गाओ जो गाना तुम्हें सबसे पसंद है वही गाना गाओ लालाला, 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 लालाला हर एक मुस्कुराहट मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबद आसान नहीं होती आसु खुशी के हमके होते हैं एक जैसे इन आसुओं की कोई पहचान नहीं होती हाँ हर एक मुस्कुराहट मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबद आसान नहीं होती हर बात है वही पर मतलब बदल गए हैं दिल डगमगा गया था पर हम समल गए हैं ऐसे भी आते हैं दिन जीते हैं लोग लेकिन होता है और सब कुछ पर जान नहीं होती हाँ हर एक मुस्कुराहट मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबद आसान नहीं होती हाँ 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 होते हैं इस जहां में चेहरे भी एक जैसे भूंगट भी एक जैसे सहरे भी एक जैसे सब जानती है नजरे पहचानती है नजरे अपनी पराई सूरत अज़ान नहीं होती हाँ हर एक मुस्कुराहत मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबत आसान नहीं होती क्या चीज़र एक जैसे देल भी हो जाए जब अकेला रहता है साथ इसके यादा का एक मेला दुनिया भी छूट जाए हर आस तूट जाए दुनिया भी छूट जाए हर आस तूट जाए महफिल कभे दिल की वीरान नहीं होती आसू खुशी के आँके होते हैं एक जैसे इन आसूं की कोई पहचान नहीं होती हाँ हर एक मुस्कुराहत मुस्कान नहीं होती नफरत हो या मुहबत आसान नहीं होती तुम अंदर कैसे आये जब पती डुब्लीकेट हो सकता है तो चाबी डुब्लीकेट नहीं हो सकती क्या है तुम चाहते क्या हो तुमने मेरा दिया हूवा केक तो मुझे से निकालकर फेग दिया नेकर आप तुम मुझे इस कमरे से नहीं निकाल सकती तुम्हारा मतलब थेरे बोल थेरे वटन तेरी सास जाक चाहेगी पास्टर्ड अगर तुने मुझे चुआ तो इसकी सारी कोलिया तेरे सीने के पार हो जाएगी तो मुझे कोली नहीं बा सकती क्यूंकि कोली की आवाज सुनते ही बुडिया यहां आजाएगी और तुमसे पुछेगी पुझा ये तुमने क्या किया तो क्या जवाब दोगी है और अस्यों सुनते ही बुडिया मर जाएगी माजी का क्या होगा मैं बाद में सोचूंगी लेकिन अब तू मारा जाएगा हाएगी अबियां गी घ palavras, वर सेझी ॏढ बादूंगी प्राट प्राट अलो प्रेम पुझा तुम प्रेम मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ क्या बात है पुझा सब ठीक तो है न कब मिल सकते हो जब तुम चाहो आज आजाओ ठीक है मैं अभी आती हूँ प्रणाव मा हैपी बर्दे मा प्रताफ कहा है सो रहे है लंडन से आने के बाद प्रताफ कुछ बदल सा गया है क्यों आप ऐसा क्यों सोचती है मा देख रहे हूँ देर तक सोता है शराब पिता है ऐसा तो पहले कभी नहीं करता था वैसे शादी के बाद आदमी थोड़ा बहुत तो बदली जाता है और फिर कल रात पार्टी में दोस्तों के साथ भी गए होंगे गुद मॉर्निग रानी मा गुद मॉर्निग हैलो पूजा बेटा मैं आपके लिए बहुत अच्छी ख़बर लाया हूँ मैंने आपकी ब्लड रिपोर्ट एसीजी रिपोर्ट खूब गोर से देखी है आपकी सिहत पहले से अच्छी हो गई है और ये सब हमारी दवाओं का चमतकार है ये आपकी दवाओं का चमतकार नहीं है डॉक्टर साहब ये तो पूजा की सेवा का चमतकार है बिल्कुल ठीक कहा आपने पूजा की सेवा है और हमारी दवाएं साथ साथ चलते रहीं तो एक दिन आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी यानि आप यह नहीं मरेंगे मेरा मतलब है कि अब डर्न की कोई बात नहीं है डॉक्टर साब नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है किसी किसम की लापरवाई नहीं होनी चाहिए जी अच्छा रानी मा मैं चलू डॉक्टर साब अब शहर जा रहे हैं मैं भी आपके साथ चलती हूँ वहां मुझे थोड़ा काम है कम आन वेल्कम चलती हो मा जा अच्छा बुरिया तो बनने का नाम यह नहीं लेती है जी तो करता इसका गला दबा कर खतम कर डालू कि प्रताप प्रताप ए प्रताप हा मा आज तारी कौन सी है पहला नौंबर क्यों कोई खास बात है मा नहीं कोई खास बात प्रताप नहीं ऐसे ही पूछा था मा मैं जड़ा बाहर जा रहां एक ज़रूरी काम आ गया है अच्छा जा अप्रताप ए दू यू जप्ताप नहीं पहने तुमा आज सब्सक्राण कि परताप में अच्छा वेरी के इच्छा है अच्छा मेरी वर्जशा है अच्नी परे माला उफ एक नहीं पहना नहीं पहनें लें पॉप्ली संदर लग है तो में आज मेरा जनम दिन है यह मुझे नहीं मालू७ लेकिन मेरा जनम दिन मनाना तुक अभी नहीं बूलता मुझे जनम Consumer Влад下ét जनम दिन क्या मैं भूल सकता हृँ इस तरह से कोई जनम दिन मनता है किया पागिल कि अच्छी लग रही है मो मा वेरी मा पड़े झा। होते हैं इस जहां में चेहरे भी एक जैसे भूंगट भी एक जैसे सहरे भी एक जैसे सघ्साय कोड़कर ड़ाद मरने का नामी ने लेती है और वो सला डॉक्टर कहता उसकी सिहत पहले से ज्यादा अच्छी होगी है अब अपने से यह नाटक वाटक नहीं होता है पागलों जैसी बाते मत करो करोडों की दॉलत फोकर में नहीं कमाई जाती है उसके लिए मेहनित करनी पड़ती है दिमाग खर्ट करना पड़ता है जिस से नाम भी मर जाये और लाठी भी ना टूटे वाट ना जाये जॉलत और कुछ इसके अलावा में और कुछ नहीं जानती पूजा यह सारी बाते तुम्हें मुझे बहुत पहले बता देनी चाहिए थी खेर वो जो कोई भी है मैं उसका पता लगाता हूं और तुम अपना ख कि काम हो गया हमा काम हो गया मां घूमने जा रहे थी चलो मैं खुमा के लाता हूं पुजा कभी भी किसी भी वक्त मेरी जरूरत पड़े तो मुझे फोन कर देना एंड टेक क्या हूं थैंक यू वेरी मच फ्रेम चलों और बाई प्रदा जी मा क्या कर रहे हैं माजी को तो प्रताप साब घुमाने ले गए हैं किस तरफ उस तरफ प्रताप हा मा तुम्हें याद है यूरोप जाने से पहले तुमने मुझसे वादा किया था कौन सा वादा मा कि इस पहाड़ी पर तुम शिव जी का एक मंदिर बनाओगे बिलकुल याद है मा और मैंने आखेटेक्स से बाद भी कर ली थी वो मुझे दो तीन डिजाइन बना के देगा उस पेसे आप एक पसंद कर लीजेगा मा आपको दिया वादा मैं कभी भूल सकत अब यह जूट है यह जूट नहीं सच है मा मैंने मामा जी के सामने आखेटेक्स से बात किये वो लीजे मामा जी आर उन्चे आप पूछ लीजे मैंने अपने बेटेस से कभी कोई मंदिर बनवाने की बात ही नहीं कि तुम पताब नहीं हो बताओ तुम कौन हो जब आपने पहचानी लिया है तुम्हें बता ही देता हूँ मेरा नाम रंजीत है आपके पती की नाजाए जौलाद क्या बक्वास कर रहे है तुम्हे बक्वास नहीं कर रहा है जीदी मिल्कुल सच बोल रहा है जीदा जी शाजी से पहले अक्सर मुनी बाय के कोठे पर जाय करते थे उन्हीं की नाजाए जौलाद है यह रंजीत अरे मा मर गई मैं रास्ते में आगी चोरी चकारी करके पेट चला दो एक दिन पहन बाबु के हाँ चोरी करने गया और पकला है उट्चा साब सोच अब तो मार भी पड़ेगी और बड़े घर की हवा भी खानी पड़ेगी लेकिन लेकिन वहाँ तो सीनी उल्टा हो गया उन्होंने मेरा थोबला देखा और बोला अमारा नाम क्या है साब रंजीत साब रंजीत? हाजी मौनल ये तो तेरे लिए 20 कुरूर का बेरेट चेक है 20 कुरूर का बेरेट चेक? कुछ बोला साब तुमें लेकाम करेगा उसके तुमें दो लाक रुपए मिलेंगे तो लाक रुपए के लिए तुम मैं कुछ भी कर सकता है साब मेरा प्रताब मोन मेरा प्रताब कहा है मेरा प्रताब कहा है मेरा प्रताब कहा है रानी मा आपका प्रताब आप इस तुन्या में नहीं है किस दुमारा है? किस दुमारा है? बोस आपने तो कहा था कि इनका दिल बहुत कमजोर है? बेटे की मरने की खबर सुनते ही मर जाएगे लेकिन ये तो बड़ी पत्थर दिल लिख ली अराम से बैठके हमारी कहानी सुन देगे इन्हें समझाएगे ना? पेटा तो मर क्या है अब ये भी मर जाएगे चिंता मत कर दिधी हम पर अत्यचार तो मत कीजिए अपने हम बर जाएगे प्लीज दिधी हम पर करपा कीजिए प्लीज ये अपना काम करही देता हूं जयां विया है जाँ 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 स्थी जाँ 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 इस्पेक्टर साब मेरा नाम प्रताब बर्मन है मैंने ही आपको फोन किया था मेरी पत्पी ने मेरे मा का और मेरे मामा का खून कर दिया और मुझे भी मानने की कोशिश की है मैंने उस अंदर बंद करके रखा आईए इस्पेक्टर साब इस्पेक्टर साहब इस शैतान ने मा का खुन कर दिया मैडम खुन किसने किसका किया है ये तो अदालत ही बताएगी बैनर जी अरस्चा बैनर जी ये सर्फ तुम उस तरफ जपाचपा चान मरो मैं इस तरफ देख्टा हुआ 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 है बैनर जी ये सर्फ देख्टा हुआ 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 है मेरा नाम रंजीत है आपके पती परमेश्वर की नाजायज आउलाद मा मर गई और मैं रास्ते पे आ गया चोरी चकारी करके पेट भरता था बुड़िया बहुत चला करें मरते मरते भी मेरी फासी गंतजार पर लेकर अब फासी पे चड़ेगी पूजा और इस सारी जायदात का मालिक बनेगा रजी जयाओ... कि याउनर लगता है श्रीमती पूजा देवी फिल्में बहुत गे इनका कहना है कि इनका पती मिस्टर प्रताप विदेश में कार एक्षिनेंट में मारा गया और यह हिंदोस्तान में किसी को खबारी नहीं कुछ दिनों बाद हू बहू उसी शक्ल का एक आदमी वापस आ गया और किसी को पता नहीं चला कि वो असली प्रताब नहीं नकली है जोर अनर एक अंधी मा भी अपने बेटे की खुश्बू सूंकर पहचान लेती है कि उसका बेटा आ गया है लेकिन शिर्मती पूजा देवी का कहना है कि दो आँकों से देखने वाली रानी मा भी उसे नहीं पहचान पाई और मजए की बात तो यह है मिलोड कि वो ही नकली प्रताब इतने दिनों तक पूजा देवी के साथ इन्हीं के बैटरू में सोता रहा और इन्हें पता नहीं लगा और पता लगा तो कब किस हा पूजा एक बहुती चालाग और बचलन ओरत है और यह आदर्श बहु बनने का नाटक कर रही है एक दिन जब रानी मा ने पूजा देवी को इनके प्रेमी के साथ पकड़ लिया तो इन्हों ने रानी मा का खून कर दिया यौर अनर मैनीजर और इनका पती जब रानी मा को बचाने के लिए आए तो इन्हों ने मैनीजर का भी खून कर दिया और अपने पती पर गातिलाना हमला किया यौर अनर यह सब साबित करने के लिए मैं आपके सामने कुछ गवा पेश करना चाहता हूँ यौर अनर मेरा पहला कवा है रानी मा का ड्राइवर राम सिंग जब रानी मा और मोहन बाबू का खून हुआ तब तुम कहां थे हजूर मैं पाड़ी के पास ही था तुमा क्या कर रहे थे जी जी वहां हां बोलो बोलो क्या कर रहे थे तुमा जी वहां मैं पूजा मेम साब क यार को लेकर गया था पूजा मेम साब का यार कोने वो हजूर वो वो हजूर हाँ बताओ वो वो हाँ बोलो जी वो वो वकिल साहब क्या तुम यकीन के साथ कह सकते हो कि ये वकील साहब ही पूजा देवी की यार है जी हाँ इन दोनों का शादी से पहले का ही टाका है order order कि हाँ तो तुम बता रहे थे कि पूजा दिवी के कहने के मुताबिक तुम वकील साहब को पाड़ी पे ले गए थे जी साहाब ले गया था फिर क्या हुआ फिर किया वकील साहब ने मुझे सहों का पत्ता दिया और कहा जाओ फिर मैं वापस आने लगा यह जूट बोल रहा है इसे बोलने दीजिए जूट और सच का फैसला करने से पहले आपको बोलने का पूरा मौका दिया जाएगा कांटिने मिस्टर कुपता थैंकि यूर अर्णर हां राम सिंग जब त सब गड़बढ हो गई कैसी कड़बढ हजूर मैंने देखा के रानी मा पहाड़ी के तरफ आ रही है कि बड़ी हसी आ रही क्या बात है कि अरे बाप्रे क्या वह माह आ रही है कि पूंजो और पूंजो कुल्टा शर्म नहीं आते तुझे पराय मर्द के साथ कुई उचड़े उरा रही है तु मेरे खांदान की ना कर दे तुम्हें जाने वो कौन सी मनहुस घर थी जो तुझे मैं इस घर की बहु बनागर लाई थी आने दो पताब को मैं उसे सब कुछ बता दूंगे और तु देखना तु देखना बहु तेरा क्या हाल करता है तु देखना उसके आने तक तु जिन्दा नहीं रहेगी मैं यह सब देखकर घबरा गया हजूर और फिर दोड़कर साहब और मैनेजर साब को खबर कर दी हम इस अल्यूर अगर मेरे फाजिल दोस कुछ पूछ ना चाहें तो पूछ सकते हैं थांक यू मिसर कुपता हां तो राम सिंग बोलो तुम्हारी शादी हो गई जी नहीं तुम शराप पीते हो नहीं नहीं जी नहीं जुआ मटका वगेरा खेलते हो नहीं नहीं सरकार तो कोठों पर गाना सुनने जरू जाते होगे नहीं नहीं सरकार मैं कभी नहीं गया क्या मतलब तुम्हारे अंदर कोई बुरियादत नहींrek नहीं सरकार मुझे कोई बुरियादत नहीं अरे फिर उन 40,000 रुपयों गा क्या करोगे जी हा हाँ वही 30,000 जो तुम्हें जुटी गवाही देने के लिए मिले हैं मुझे 30,000 रुपय या फिर पैसे देने वाला जाने मैं तो सिर्फ इतना जाने की कोशिश कर रहा था कि इतने बड़े काम के लिए जहां करोडों की जाइदाद का सवाल है कि इस गरीब को कम पैसे तो नहीं मिले मिस्टर प्रेम आप ऐसे सवाल नहीं कर सकते आप आम सारी और ओनर खेर राम अब तुम जा सकते हैं तैंकी सार नमस्ते मेरे काबिल वकील साहब को अगर कानून की मदद करने में कोई आतराज नहों यूर अनर तो मैं इसे को सवाल कर सकता हूँ मिस्टर प्रेम आपको मजबूर नहीं किया जा सकता अगर आपको आतराज ना हो नो यूर उनल मुझे कोई इतराज नहीं है मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा थैंक यू मिस्टर प्रेम क्या ये सच है कि आप और पूजा देवी एक दूसरे को उनकी शादी के पहले से जानते हैं जी हाँ जानते हैं आप दोनों में अच्छी दोस्ती थी जी अक्सर मिलते भी होंगे खायर जाने दीजिए शादी के बाद भी मिले कुछ दो या तीन बार अचनक मुलाकात हो गए थी मैंने ये नहीं पूछा कितनी बार मिले थे जी मिले थे वारदात के दिन भी जी हाँ वारदात के दिन भी मैं पूजा जी को घर पहुंचाने गया था नहीं नहीं मैंने ये नहीं पूछा कि आप क्या करने गए थे खेर मेरा आखरी सवाल क्या आप और पूजा देवी शादी से पहले एक दूसरे को प्यार करते थे हाँ मैं पूजा से प्यार करता था आज भी करता हूं और हमेशा करता रहूंगा लेकिन प्यार करने के लिए मिलना ज़रूरी नहीं होता है अब एन्यों क्वेस्टिंस नो थेंक्स मिलोड मेरा अगला कभा है सब इंस्पेक्टर मिस्टर मुखर जी इंस्पेक्टर मुखर जी आपको खूनोने की खबर किस ने दी प्रता बाबुने क्या का उन्होंने उन्होंने कहा या पर दो खून हो गए परन चले आईए उसके बाद आप वहां पहुंचे और रंगे हा तो खूने को पकल लिया रंगे हाथों नहीं लेकिन जब मैं आनेंद महल पहुंचा तो मोहन बाबु का खून हो चुका था और जिस रिवाल्वर से उनका खून हुआ था वो पूजा देवी के सामने ही पड़ा हुआ था और तब मैंने पूजा देवी को अरेस्ट कर लिया हम तो यह विटनेस इंस्पेक्टर मुखर जी जब आप मौकाई वार्दात पर पहुंचे तो क्या आपने वो घाटी देखी जहां से रानिमा को फैंका गया था जी हां वहां आपको उनकी लाश मिली थी जी नहीं हो सकता है लाश नदी में बह गई यो लेकिन वीलचेर और वीडियो वीडियो कैमरा मिला है क्या कहा आपने वीडियो वीडियो कैमरा मिला इसकी हाँ किसी ने निकाल लिया है हो सकता है अच्छा पताईए इंस्पेक्टर साहब क्या आप और पुलिस के आद्मियों के अलावा वहां आपके साथ कोई और भी गया था जी यहां मिस्टे प्रताब बर्मन साथ में गए थे आं क्या यह मुम्किन नहीं है कि वो कसेट खुद प्रताब बर्मन साहब ने निक स्टर प्रताब बर्मन साती का इससे मंजा आपका नाम ? प्रताब बर्मन, आप पुजा देवी के पति हैं? नहीं, ये मेरा पती नहीं है, जद सहब, ये आदमी मेरा पती नहीं है, नहीं इसका नाम प्रताब है, ये रंजीत है ये ठीक कहा रही है जद सहब, मैं इसका पती होना भी नहीं चाहता, मैं भूल जाना चाहता हूँ कि इस खूनी के साथ कभी मेरी शादी हुई थी जिस मा ने उसे इतने बड़े घर की बहुरानी बनाया उसने उसी का खून कर दिया मेरी मा का खून कर दिया मेरी मा का खून कर दिया रिलेक्स रिलेक्स मिश्टर प्रताब सभालिए अपने आपको अधालत आपके साथ पूरा इंसाफ करेगी सभालिए अच्छा ये बताइए जब रानी मा का खून हुआ आप कहा थे आनंग महल में अपने मैलेजर के साथ बिजनेस की बाते करा था आपको कैसे पता चला के पूजा देवी ने रानी मा का खून कर दिया त्रैоватьются की मेरे पास है उसे बताया की पूजा और रानी मा में कुछ चबला चल रहा थाथ तो भी जा अपनी रानी बेहन के पास और उसके बाद मैंने पूजा को आनन महल के कमरे में बंद कर दिया और पुलिस को फोन कर दिया मिस्टर प्रताप आपकी शादी कब हुई थी जी पिछले साल साथ आक्टोबर को शादी के कितने दिनों बाद आप हनीमून पे गए थे जी यही कोई ग्यारा मेरे के बाद इतनी देर क्यों लोग तो शादी करते फौरण चली जाते मैंने जब भी जाने की बात की पुजा टालती रही टालती रही कोई खास वज़े तब मेरी समझ में नहीं आया था पर अब मैं समझ क्या हूँ क्या समझ गए आशिक तो यहाँ था विदेश में क्या करते हैं पुजा देवी कहती हैं कि आप जो गाड़ी चला रहे थे उसके ब्रेक फेल हो गए गाड़ी खाई में गिर गई और आप मर गए वकील साहब अगर हमारी गाड़ी का एक्सिडेंट होता तो हम दोनों मरते हैं यानि एक्सिडेंट हुआ ही नहीं था हाँ एक एक्सिडेंट हुआ था लेकिन वो हमारी गाड़ी का नहीं था किसी और की गाड़ी का था हम दोनों ने एक गाड़ी को खाई में गिरते हो देखा था और अगले दिन वहां के अकबारों में उसकी फोटो भी छपी थी और उसमें ये लिखा था कि गाड़ी चलाने वाला एक हिंदुस तानी था जिसका नाम रंजीत था अब ये मुझे रंजीत बनाकर ये साबित करने पर तुली है कि मैं प्रता पी नहीं हूँ आज से पहले भी इस अदालत में लाखों लोग गीता पर हाथ रखकर सच बोलने की कसम खा चुके हैं आप भी उनी में से एक हैं लेकिन मेरा अनुभव ये है कि सच बोलने की कसम खाने वाले अक्सर जूट बोला करते हैं आपका क्या ख्याल है बोलते होंगे लेकिन मैं सिर्फ सच बोलूँगा तो चलिए एक आसान से सवाल का सच्चा जवाब दे दीजी आपका असली नाम क्या है असली नाम से आपका मतलब क्या मेरे दो नाम है क्या मैं नकली हूँ अरे आप बेकार में नराज क्यों हो रहे हैं मैंने कब कहा कि आप नकली है तो पिर आपका असली नाम से मतलब क्या है ? मतलब यह है कि अक्सर लोगों के दो नाम होते हैं एक घर का नाम होता है जैसे विकी, weksi, ville बंडी وगेरा लेकिन उनका एक असली नाम भी होता है होता है यह नहीं ? होता होगा फिरक उसी तरह आपका असली नाम क्या है मेरा सिर्फ एक ही नाम है प्रताब बर्मन वल्द विजय बर्मन वल्द शम्शेर बर्मन और कुछ एक मिनिट एक मिनिट क्या कहा आपने प्रताब बर्मन वल्द विजय बर्मन आपको कोई अतराज है जी नहीं मुझे क्या अतराज हो सकता है यानि विचे बर्मन आपके पिता थे जी उनकी मुच्छे थी क्या अजी मैंने पूछा क्या आपके पिता जी मुच्छे रखते थे जी हां मूझे रखते थे तो इतनी देर तक क्या सोच रहे थे बच्पन में देखा था याद कर रहा था याद रखिएगा कहीं ऐसा नहों कि आप अपने बाप का नाम भी भूल जाएं खैर छोड़िये अच्छा ये बताईए आप बच्पन में कहां पड़े थे फिर आप पूछेगे मैं कौन से कॉलिज में पड़ा था बी ए कौन से डिविशन में पास किया था कौन से सब्डेट में कितने नंबर मिले थे जज सहाब मैं यहाँ अपनी मा के खून का इंसाफ मागने आ हूँ कोई नौकरी मागने नहीं आ हूँ और वकील सहाब अपने महभूमा को बचाने के लिए ये साबित करने पर तुल है कि मैंने अपनी मा का खून कियो करूंगा क्योंकि वो तुम्हारी मा नहीं थी, क्योंकि तुम प्रताब बर्मन नहीं हो अगर मैं प्रताब बर्मन नहीं हूँ, तो प्रताब बर्मन कौन है, कहा है प्रताब बर्मन वहाँ है, जहां तुमने उसे भेजा है मैंने उसे कहीं नहीं भेजा है पिर से सोच लो क्या तुमने प्रताब बर्मन को कहीं नहीं पहुंचाया? मैंने उसे कहीं नहीं पहुंचाया क्या तुमने उसे दूसरी दुनिया में नहीं पहुंचाया? नहीं क्या तुमने प्रताब बर्मन का खुन नहीं किया? नहीं तुम प्रताब बर्मन नहीं बलके प्रताब के कातिल रंजीत हो ये जूट है ये सच है 6 अक्टूबर कुन की गाड़ी का ब्रेक फैल करके तुमने उसे और पूजा दोनों को माट डालने की कोशिश की ये सरा सर जूट है और अब उसके हमशकल होने का फाइदा उठा रहे हो तुम नहीं जब रानी मा को ये बाते पता चली तो तुमने उनका भी खून कर दिया नहीं हाँ और अब सारे इल्जाम पूजा पर लगाकर खुज साब बच जाना चाहते हो ये सब बक्वास है जूट है जच साब मैं इस शहर का एक इजददार आदमी हूँ मेरा नाम प्रताब बर्मन है और ये रहा मेरा पासपोर्ट जिसमें हिंदुस्तान से बाहर जाने की और आने की सही तारीक लिख हुई है इमिग्रेशन की मोहर भी लगई है अगर मैं मर गया होता तो वापस कैसे आता मेरे पास तो मेरे जिन्दा होने का सबूत है पर क्या वकील साब के पास कोई ऐसा सबूत है जिससे ये साबित हो सकी कि प्रताब बर्मन मर चुका है अगर है तो उससे अदालत में पेश करे उसके बाद ही मुझे कातिल या बहरूपया ठेराए मिस्टर प्रेम कपूर अदालत ये जानना चाहेगी कि आपके पास प्रताब की मौत का कोई सबूत है भी या नहीं जी नहीं एक आदमी की गाड़ी का एक्सिडेंट होता है तैकिकात होती है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट होती है टेथ सर्टिफिकेट बनता है इन में से कोई भी चीज है आपके पास जी नहीं है और उनौर मिस्टर प्रेम कपूर अदालत में आना हो तो अपना केस ठीक से तयार करके आया कीजिए आदरवाइस डोंट वेस्ट माइ टाइम जज सहब मेरी आप से एक ही प्राथ्रा है इस केस का फैसला जो भी करना हो जरा जल्दी कर दीजिए मा तो मेरी मरी है वकील सहब की नहीं यह तो कोई ना कोई नाटक करते ही रहेंगे अगली बीस तारीक को इस केस का फैसला कर दिया जाएगा दा कोट इस एज़न वकील सहब आप सोचते होंगे कि प्रताब के मर जाने के बाद उसके पासपोर्ट में वापस आने की महर कैसे लगी बड़ी आसान सी बात है जब प्रताब मरा तो महलाल ने उसके पासपोर्ट की चगा मेरा पासपोर्ट रग दिया और मैं प्रताब के पासपोर्ट में हिंदुस्तान वापस आगया याले रंजीत मर गया और प्रताब जिन्दा है और हाँ एक बाद याद रखें तुम मुझसे कभी नहीं जी जागे क्योंकि तुम सच के गुलाम हो और मैं जूट का बाद चाहिए किया सुच रहे हैं मिश्चर प्रेम कितने दुख की बात है इंस्पेक्टर साब कभी कभी सच को जानने के बावजूद हम जैसे लोग कुछ भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि उस सच का हमारे पास कोई सबूत नहीं होता सच लाचार खड़ा देखता रहता है जूट जूट नकल मिसस पूजावदमन आपके वखिल साब नजर नहीं आ रहे हैं अगर आपको अपनी सफाई में कुछ कहना है या कोई सुबूत देना है तो आप दे सकती है जच साहब मैं आपके सामने ये स्विकार कर चुकी हूँ कि मोहनलाल का खोन मैंने किया है जब मैं एक अपराद मान कर फासी का फंदा अपने गले में डाल चुकी हूँ तो फिर रानी मा के खोन से इंकार करने से फाइदा जूट का सहरा लेने की जरूरत जूट का सहरा तो वो लेते हैं जो अपराद करके कानून से बचना चाहते हैं अपना इलजाम दूसरों पर डालने के लिए नौकरों क पैसे ने दिये कोई छूटी गवाई ने दिलवाई तो फिर इतना भड़क क्यों रहे हो मैंने कब कहा था कि तुमने छूटी गवाई दिलवाई है मैंने तो कहा था कि रंजीत ने छूटी गवाई दिलवाई है क्या तुम रंजीत हो जट साब, मेरे पती के मरने का कोई सबूत नहीं है लेकिन क्या हर वो बात जिसका सबूत नहीं होता, जूट होती है अगर मैं ये साबित नहीं कर सकती कि भगवान है तो क्या आपकी अदालत ये फैसला सुना देगे कि भगवान नहीं है एक्स्क्यूज मी यॉर आउनर पेर से आने की माफी चाहता हूँ यॉर आउनर जब मुझे खबर मिली के रानीमा जिन्दा है तो मैंने इन्हे अदालत में लाना बहुत जरूरी समझा पुलिस वालों को इनकी लाश इसलिए नहीं मिली क्यूंकि ये नदी में बह गई थी कुछ गाउवालों ने इने देख लिया और बचा लिया पतकिस्मती से इनके बोलने की शक्ती चली गई है लेकिन ये अपने कानों से अच्छी तरह सुन सकती हैं और हमारे हर सवाल का इशारों में जवाब भी दे सकती हैं और इसी लिए और और इसके इस पर रोशनी डालने के लिए मैं इंसे चंद सवाल पूछना चाहता हूं पूछिए रानिमा जिस शक्स ने आपको पहाड से ठकेल कर खाई में गिरा दिया था क्या वो इस वक्त इस अदालत में मौजूद है और से देखे रानिमा क्या आप इशारा करके ये बता सकती हैं कि वो शक्स कौन है वो जो वहाँ वाइट सूट में बैठा हुआ है लेकिन माजी वो तो आपका बेटा प्रताप है मिस्टर कॉपताब यस मैं आप साके ने में बात कामल जाता हूँ ठीक यूर अनर मैं मिस्टर पताब से अकेले में बात करने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है थेंक यू सर्व यूर अनर रानिमा ने अभी अभी अपने बयान में इस शक्स को खूनी ठहराया है मुझे डर है कहीं ये भागने की कोशिश न करे इसलिए अदालत से मेरी दरख्वास्त है कि इन्हें इंस्पेक्टर मुखर जी की निगरानी में बेजा जाए रिक्वेस्ट ग्रांटेड इन्स्पेक्टर मुखर जी आप इन लोगों के साथ जाएए आप लोग यहां बैट कर बात कीजिए मैं बाहर बैट करता हूं थैंक यू वेरी मच्छ बैठोड़ मुख पात क्या है यू रॉनर नहीं सारस से कुछ सवाल नहीं सर अब आप कोई सवाल ने करें जड साथ मेरी माँ बजगे है अब मुझे और कुछ नहीं चाहिए भगवान का लाग लाग शुक्र है के मेरी माँ जिन्दा है मा बा बा तू आगे बोल कौने तू बोल कौने तू आप भी देखे जड साथ नकली को असली और जूट को सच मैं नहीं वकील साब बना रहे हैं यह क्या तमाशा है मिस्टर प्रेम यह अदालत है कोई नाटक कंपनी का स्टेज नहीं यूर और इस अदालत में सेक्डों बार जूट का सहरा लेकर सच को छुपाया गया है हाँ आज मैंने भी जूट का सहरा लिया है लेकिन सच को छुपाने के लिए नहीं बलके सच को सामने लाने के लिए और यह रहा सच यूर आउनर मुझे पूरा यकीन था कि रानी मा को जिन्दा देखने के बाद रंजीत अपने वकील साहब के साथ अकेले में कुछ बात करना चाहेगा और इसलिए इंस्पेक्टर मुखर जी उन्हें एक ऐसे कमरे में लेकर गए थे जहां हमने पहले से एक विडियो कैमरा चुपा कर रखा था वहाँ इन दोनों के बीच में क्या बाते हुई यह आप खुद देख लीजी पात क्या है यह रानीमा नहीं है क्या पक्वास कर रहे हो यह रानीमा नहीं है चुकि मैंने उसका गला दबा कर उसे मार ढाला था और उसके बाद मैंने उसे खाई में फेग दिया था तो भेल पूजा ने पूजा ने कुछ नहीं किया पूजा को पता था कि मैं उसका पती नहीं रंजीत हूँ उसने हमें रानी मा को भेखते हुए देख लिया और गोली चलाल लगी तब मैंने महलल को आगे कर दिया और वो मर गया कि कोई अपनी जगा से नहीं हिलेगा वरना मैं से गोली मार दूंगा चलो मेरे से नहीं है तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते क्योंकि मेरे मरते ही यह सारे लोग तुम्हारे टुखड़े टुखड़े करते हैं गभारना झास नहीं कर सकता हैं झाल झाल खबरदार उचा तुम्हारा खेलकत मुवारंजीट चलो मंगल के शूप है यहीं अब बताइए आपकी जोतिश उद्या क्या कहती है अभी साथ शूब महुर्थ है और एक हफ्ते के अंदर तुम दोनों का विभायोग है नाए शास्त्री जी आज मैं आपकी बात नहीं मानूंगा क्यों दादा जी क्योंकि मैं एक हफ्ता और इंतजार नहीं कर सकता आजी तुम दो सुखी है साथ जाहिर है दोनों तरफ से ये मुहाबद तो छुपती नहीं हम कहें ना कहें इस जुबा से बात होटों पे रुकती नहीं फर्क पड़ता है क्या हां सिना से ये नजर योहीं छुपती नहीं साथ जाहिर है दोनों तरफ से ये मुहाबद तो छुपती नहीं